इंदुस्तान और से दंगल यूटू चैनल में आप सभी का स्वागत है महें कुल सेकर्दुबे और आज मैं फाइनल रेस गोरखपूर का दिखाने जा रहा हूँ सभी घोड़े छूट चुके हैं और चार चकर का फाइनल है और पहला टर्निंग पार होते ही हरे राम मुखिय जी का रोकेट घोड़ा आगे चल रहा है जिस पर सवार अनिल यादो उर्फ मकावू दिती अस्थान पर चल रहा है कुनाल जी समस्तिपूर का घोड़ा जिस पर सवारी कर रहे हैं सवार मेगू और उसके बगल में सवार संभूष्णी बिहार के स्रीविवेका पहलवान ज इसके रफ्तार पर ही पबलिक लट्टू रहता है और यहां पर लाश्टा के ऐसे ही अथावत इस्थिती बनी रही है और यहां पर प्रतम अस्थान प्राप्त किया हरे राम मुखिया जी जहुआ भोजपूर बिहार का रोकेट घोड़ा जिसमें सवार अनिल यादो उर्फ मकाउ और उत्तर प्रदेश और बिहार के जितने भी घोड़े के मालिक हैं सवार हैं सईस हैं सभी लोग इस घोड़े के पावर को अपने नजरों से देख लिए बहुत लोग तो यह भी सवाल उठा रहे थे कि हरे राम मुखिया जी का रोकेट घोड़ा इसलिए हरेस में प संभूसी चल रहे हैं और लाश तक सवार संभूसी दूसरे अस्थान पर बने रहे लेकिन सवाल ए है कि सवार संभूसी को केओं इस रेस से बाहर होना पड़ा कमेंट करके जरूर बताए और यहां पे दूसरा अस्थान मिला कुनाल जी समस्तिपूर के घोड़े को जिस पे सवारी करें सवार हिरा लाल यादो यहीं यहां का निर्ण रहा और हिंदुस्तान होर्षे दंगल यूटूब चैनल सबसे पहले आप सभी को गोराकूर का फाइनल रेस दिखा रहा है आप सभी लोग चैनल के साथ अपडेट रहे है बने रहे है और जो भी गोड़े इस रे सब्सक्राइब कीजिए और भी लोगों से सब्सक्राइब कर रहे है ताकि मेरा भी मनोबल बढ़ता रहे और मैं आप सभी के लिए ऐसे ही अचानक वीडियो नया वीडियो सबसे पहले वीडियो लेकर आता रहूं आप सभी लोग वीडियो अच्छा लगे तो ज्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और भी लोगों में सेयर कीजिए मैं फिर मिलता हूँ आगे नया वीडियो लेकर रॉकेट घोड़ा के बारे में आप कमेंट करना न भूलें दो सब्द हरे रामुखियाजी के घोड़े के लिए मैं फिर मिलता हूँ आगे नया वीडियो लेकर वी